यद्यपि परंपरागत रूप से ईरान भारतीय बासमती चावल का सबसे प्रमुख आयातक देश रहा है, मगर वर्ष 2023 में वह सऊदी अरब से बिछड़कर दूसरे नंबर पर आ गया, जबकि इराक तीसरे स्थान पर बरकरार रहा। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार सऊदी अरब में भारत से वर्ष 2022 के दौरान आठ लाख इकसठ हजार चार सौ तिरपन टन बासमती चावल का निर्यात हुआ था, जो वर्ष 2023 में सत्रह दशमलव चार प्रतिशत बढ़कर दस दशमलव एक शून्य लाख टन पर पहुंच गया। दूसरी ओर ईरान में इसी अवधि के दौरान भारतीय बासमती चावल का निर्यात ग्यारह दशमलव चार पाँच लाख टन से छत्तीस दशमलव चार प्रतिशत घटकर सात लाख अट्ठाईस हजार चार सौ बासठ टन पर सिमट गया। इराक में इसका निर्यात करीब दोगुना बढ़ गया। वहां भारत से 2022 में महज तीन लाख तैंतीस हजार सात सौ बावन टन बासमती चावल का आयात हुआ था, जो 2023 में अट्ठानवे दशमलव दो प्रतिशत की जबरदस्त बढ़ोतरी के साथ छह लाख इकसठ हजार छह सौ टन पर पहुंच गया। व्यापार विश्लेषकों के अनुसार ईरान के साथ भुगतान संकट का मामला बना रहता है। इसके अलावा ईरान में सरकारी स्तर पर भी पिछले कुछ महीनों से बासमती चावल का स्टॉक नहीं किया जा रहा है। इसे देखते हुए भारतीय निर्यातक ईरान के साथ बासमती चावल का निर्यात अनुबंध करने में कम दिलचस्पी दिखा रहे हैं। निर्यातकों को सऊदी अरब तथा इराक सहित कई अन्य देशों में बासमती चावल का शिपमेंट बढ़ाने में अच्छी सफलता मिल रही है, इसलिए ईरान में कमजोर निर्यात प्रदर्शन का कोई खास असर नहीं पड़ रहा है। वर्ष 2023 की पूरी अवधि जनवरी दिसंबर के दौरान भारत से बासमती चावल का निर्यात बढ़कर उनचास लाख टन पर पहुंच गया, जो वर्ष 2020 के रिकॉर्ड शिपमेंट उनचास दशमलव नौ शून्य लाख टन के बाद दूसरा सबसे ऊंचा स्तर था। समीक्षकों के मुताबिक ईरान भारतीय बासमती चावल का प्रमुख खरीदार रहा है, मगर वित्तीय मुद्दों के कारण वहां अभी निर्यात प्रदर्शन कमजोर पड़ गया है। जब ये मामले सुलझ जाएंगे तब वहां बासमती चावल का निर्यात सामान्य ढंग से होने लगेगा और इसकी मात्रा भी मौजूदा स्तर की तुलना में पाँच से छह लाख टन तक बढ़ जाएगा। भारतीय बासमती चावल का निर्यात ऑफर मूल्य मजबूत बना हुआ है और निकट भविष्य में इसमें ज्यादा कमी आने की संभावना नहीं है। लेकिन घरेलू बाजार में बासमती धान एवं चावल का भाव ठंडा पड़ गया है। पिछले माह देश से जबरदस्त निर्यात के कारण चावल का दाम उछल गया था, मगर अब निर्यात की गति कुछ सुस्त हो गई है। सेला बासमती चावल का वार्षिक उत्पादन होता है, जिसमें से 45 से 50 लाख टन का निर्यात किया जाता है तथा 20 लाख टन टुकड़ी ब्रोकन चावल रहता है। शेष बासमती चावल की घरेलू खपत होती है, जबकि इसका थोड़ा बहुत बकाया स्टॉक भी रखा जाता है। Bureau report, Market Times TV.